Hello friends, welcome back to my YouTube channel Riwaz Tech. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं, यहां पर wazirx ऐप में बहुत से लोगों को मनी डिपॉजिट करने में बहुत ही मुश्किल का सामना करने को मिल रहा है। यहां पर मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने जा रहा हूं, यहां पर आप मनी डिपॉजिट करने के लिए बिल्कुल आसानी से लाइफ टाइम आपको कोई भी प्रॉब्लम आने वाली नहीं है और आप लाइफ टाइम इस ट्रिक का यूज करके बिना कोई फीस दिए यहाँ पर फ्री में अपनी मनी डिपॉजिट कर सकते हो, आपको कोई भी चार्ज लगने वाला नहीं है। तो क्या है वो मेथड मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन का बटन दबा दें ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर मैंने अपनी wazirx ऐप को ओपन किया है। यहाँ पर मनी डिपॉजिट करने के लिए सबसे पहले आप नीचे की तरफ यहाँ पर आपको फंड्स की ऑप्शन देखने को मिल रही होगी। आप यहाँ पर फंड्स की ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका पोर्टफोलियो देखने को मिल रहा होगा। तो यहाँ पर ट्वेंटी एट रुपीज़ यहाँ पर मेरे शो किए जा रहे हैं। यहाँ पर आपने मनी डिपॉजिट करने के लिए नीचे INR रुपीज़ यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर सिंपली आपने क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब आपने यहाँ पर डिपॉजिट पर क्लिक कर देना है। डिपॉजिट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेने के बाद आपके सामने ये वाली ऑप्शन आपको देखने को मिलेगी। एक सेकंड, ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग ले रहा है। यहाँ पर मेरा करंट बैलेंस आप देख पा रहे होगे, यहाँ पर आपका करंट बैलेंस शो करेगा। दूसरे नंबर पर नेट बैंकिंग की ऑप्शन फिलहाल यहाँ पर बंद कर दी गई है। तो यहाँ पर wazirx पेयर टू पेयर की ऑप्शन आपको देखने को मिल रही है। सिंपल यही एक ऑप्शन बचा है यहाँ पर मनी डिपॉजिट करने के लिए। दोस्तों, यहाँ पर wazirx पेयर टू पेयर के बारे में बहुत से लोगों को पहले से पता है कि यहाँ पर wazirx पेयर टू पेयर के ज़रिए यहाँ पर पेमेंट की जाती है, लेकिन फिर भी बहुत से लोगों को यहाँ पर wazirx पेयर टू पेयर कैसे करना है बहुत से लोगों को नहीं पता है, और बहुत से लोगों को जिन्हें पता भी है लेकिन वो फिर भी उन्हें यहाँ पर डिपॉजिट करने में बहुत मुश्किल आ रही है। तो यहाँ पर मैं बहुत ही आसानी से आपको सिंपल तरीके से यहाँ पर डिपॉजिट करके दिखाऊँगा। यहाँ पर बहुत ही सिंपल तरीके से आप यहाँ पर पेमेंट कर सकते हो। यहाँ पर simply wazirx pair to pair पर आप क्लिक करोगे। अब आपके सामने थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेने के बाद यहाँ पर ये डॉलर का प्राइस शो करेगा। यहाँ पर एट्टी फोर रुपीज़ यहाँ पर डॉलर का प्राइस इस टाइम चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत से लोगों का ये क्वेश्चन रहता है कि सर हम कम से कम कितने यूएसडीटी यहाँ पर बाय कर सकते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कम से कम 14.5 यहाँ पर आप यूएसडीटी बाय कर सकते हो। तो यहाँ पर सिंपली हम 15 यूएसडीटी बाय करेंगे। यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा कि टोटल बारह सौ साठ रुपये हमें यहाँ पर पे करने होंगे, ठीक है। तो अब आपने सिंपली यहाँ पर बाय पर क्लिक कर देना है।
ठीक है। तो सबसे पहले अगर आप पहली बार यहाँ पर डिपॉजिट कर रहे हो तो आपको यहाँ पर एक एक्स I D create करनी होगी, जो कि आपकी X I D first time आपको यहाँ पर क्रिएट करनी होगी। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर अपनी एक्स I D create करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपनी एक्स I D create कर ली। यहाँ पर क्रिएट एक्स I D पर क्लिक करोगे तो ये ओके लिखा आ गया। आपने ओके पर क्लिक कर देना है। अब आपने सिंपली यहाँ पर आपको USDT का प्राइस, ठीक है, टोटल आपने कितने USDT यहाँ पर परचेज करने हैं उसकी टोटल अमाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिल रही होगी। अब आपने सिंपली बाय की ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। बाय की ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये मैचिंग विद डायरेक्ट सेलर आपको लिखा मिल जाएगा। ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा। यहाँ पर इतने USDT जो बंदा सेल कर रहा है, हमने परचेज करने हैं, उससे ये मैच कराएगा हमको। थोड़े टाइम में यहाँ पर उसकी मैचिंग होगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैच करके ये हमें यहाँ पर शो कर देगा। तो हम कुछ टाइम वेट कर लेते हैं। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर हमारा मैचिंग सेलर इन्होंने मैचिंग कर लिया, हमें परफेक्ट सेलर यहाँ पर दे दिया। यहाँ पर टेन मिनट का टाइम इन्होंने दिया है पेमेंट करने के लिए। तो यहाँ पर हमें एक मेल भी आ चुका है wazirx की तरफ से, फ़ोन भी आया था मेरे को, तो यहाँ पर इंफॉर्मेशन भी आ चुकी है। तो सिंपली पेमेंट करने के लिए हम यहाँ पर अपने यूपीआई पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आप पेमेंट करने के लिए आप अपने किसी भी यूपीआई, पेटीएम, फ़ोनपे, गूगल पे से यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप गूगल पे यहाँ पर सिलेक्ट करें, ठीक है। यहाँ पर सबसे ध्यान देने वाली बात यहाँ पर ये है, यहाँ पर लिखा है यस I will pay. यहाँ पर अगर आपने क्लिक कर दिया तो आपको पेमेंट करना ही करना होगा। अगर आपने यहाँ पर क्लिक कर दिया और बाद में पेमेंट नहीं किया तो आपको यहाँ पर टेन USDT का यहाँ पर पेनल्टी लग जाएगा अगर आप पेमेंट करते नहीं हो यहाँ पर। तो, तो यहाँ पर मैं simple yes I will pay पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये देखिए यहाँ पर मेरे पास सेलर का इन्फॉर्मेशन आ गया, यहाँ पर उसकी यूपीआई आईडी आ गई, तो हमें पेमेंट रिमार्क्स भी आ गया यहाँ पर, जो रिमार्क्स हमने पेमेंट की ऑप्शन में देना है। तो यहाँ से सिंपली हम यहाँ पर सेलर की यूपीआई आईडी को कॉपी करेंगे। यहाँ पर कॉपी करने के बाद यहाँ पर यूपीआई आईडी को कॉपी कर लिए। कॉपी करने के बाद हम अपने गूगल पे, पेटीएम या फ़ोन पे से यहाँ पर पेमेंट करने वाले हैं। तो सिंपली मैं आपको पेमेंट करके दिखाता हूँ गूगल पे से कैसे पेमेंट करना है। तो यहाँ पर मैं इसको कट नहीं करूँगा, सिंपली यहाँ से मैं बैक आ जाऊँगा और अपने गूगल पे को ओपन करूँगा। यहाँ पर मैंने अपने गूगल पे को ओपन किया।
अब यहाँ पर न्यू पेमेंट पर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपके सामने यहाँ पर यूपीआई आईडी के थ्रू यहाँ पर पेमेंट करने की ऑप्शन आपको देखने को मिल रही होगी। तो सिंपली आप यूआईडी यूपीआई आईडी पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर वो आईडी पेस्ट कर दोगे, ठीक है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर कंटिन्यू कर दोगे। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर उस बंदे का नाम शो हो गया, ठीक है, जिन्हें हमें पेमेंट करनी है। तो यहाँ पर पेमेंट करने के लिए हमने वहाँ पर बारह सौ साठ रुपये यहाँ पर हमने पेमेंट करनी थी, ठीक है। तो यहाँ पर बारह सौ साठ रुपये हम यहाँ से इसे डिपॉजिट करने वाले हैं। तो सिंपली पे पर क्लिक करेंगे। पे पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर बारह सौ साठ यहाँ पर डाल देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली हम पे की ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर मैंने अब मैं पेमेंट कर चुका हूँ, इस बंदे को मैंने पेमेंट कर दी है। तो यहाँ पर सिंपली नीचे की तरफ मैं यहाँ पर अपलोड स्क्रीनशॉट जो मैंने लिया है, मैं स्क्रीनशॉट यहाँ पर अपलोड कर दूँगा। तो यहाँ पर मैंने स्क्रीनशॉट भी अपलोड कर दिया। अब सिंपली यहाँ नीचे की तरफ यहाँ पर टिक लगाने के बाद I have paid पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये ऑप्शन आएगी यस आई पेड. तो सिंपली आप यस आई पेड पर क्लिक कर दोगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद मेक पेमेंट विद ये वाली ऑप्शन आपको देखने को मिल गई। यहाँ पर मेरे को लिखा आ गया हैविंग ट्रबल, तो ये कुछ भी नहीं है। यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली दो घंटे का टाइम यहाँ पर इन्होंने लिखा है, लेकिन ये दो सेकंड में दो या दो मिनट में यहाँ पर आपकी पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगी। तो सिंपली हम यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। यहाँ पर ऑर्डर प्लेस की यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल रही है। तो सिंपली आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर मेरे यहाँ पर डिपॉजिट हो चुके हैं जो मैंने मनी यहाँ पर डिपॉजिट की थी, ठीक है। यहाँ पर सक्सेस सक्सेसफुल पेमेंट यहाँ पर लिखा हुआ आपको देखने को मिल रहा है। तो सिंपली हम यहाँ से बैक आएंगे। बैक आने के बाद, ठीक है, यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ जो भी आपने मनी डिपॉजिट की है ये देखिए आपके सामने मैंने यहाँ पर जो पेमेंट डिपॉजिट की है, यहाँ पर मेरी पेमेंट डिपॉजिट सक्सेसफुल हो चुकी है। तो ये पेमेंट हमें यहाँ पर यूएसडीटी पंद्रह यूएसडीटी हमने यहाँ पर बाय किए हैं। तो यहाँ पर आपको यूएसडीटी देखने को मिल रहा होगा। तो सिंपली अगर आपने यहाँ पर अपनी पेमेंट ऐसी रखनी है तो आप ऐसी रख सकते हो यूएसडीटी में, नहीं तो अगर आपने यहाँ पर inr में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पर आप यूएसडीटी सर्च करेंगे। यहाँ पे हम सर्च करेंगे यूएसडीटी।
ठीक है। यहाँ पर इसका करंट प्राइस थोड़ा सा कम देखने को मिल रहा होगा, हमने 84 में वहाँ पर बाय किया है। 84 में तभी बाय किया है क्योंकि यहाँ पर अगर हम ज़्यादा प्राइस डालते हैं तो हमारा जो पेमेंट ऑर्डर है जल्दी सक्सेसफुल हो जाता है। तो सिंपली यहाँ पर हम अपने जो भी हमारे यूएसडीटी हैं यहाँ पर 100% मैं यहाँ पर अपने कॉइन सेल कर रहा हूँ। सिंपली यहाँ पर आपने प्राइस डाल देना है, अमाउंट कितने आपने यूएसडीटी यहाँ पर सेल करने हैं और नीचे आपको टोटल बारह सौ पैंतीस रुपये मेरे को यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो सिंपली मैं सेल की ऑप्शन पर सेल पर क्लिक कर दूंगा, तो यहाँ से स्लाइड कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि मेरे यहाँ पर जो मैंने ऑर्डर लगाया है यहाँ पर मेरे यूएसडीटी कंफर्मेशन कंप्लीट सक्सेसफुल हो गया, सेल हो चुके हैं मेरे यूएसडीटी कॉइन। तो यहाँ से अगर हम आपको दिखाएं तो यहाँ पर एक सेकंड, यहाँ पर फंड की ऑप्शन में दोबारा आएंगे तो यहाँ पर INR मेरे बारह सौ बत्तीस रुपये यहाँ पर नीचे बीच में शो किए जा रहे हैं। तो ऊपर बारह सौ इकसठ रुपये यहाँ पर शो किए जा रहे हैं। तो यहाँ पर डेंट कॉइन थोड़े से मेरे पास किसी टाइम के पड़े थे, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आप पेमेंट करते हो तो आपको कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। तो यहाँ पर मेरी कोई फ़ीस भी नहीं लगी है इस डिपॉजिट करने में। तो यहाँ से हमारे जो भी यूएसडीटी थे वो INR में कन्वर्ट हो चुके हैं, हमारी यहाँ पर मनी INR में डिपॉजिट हो चुकी है। तो दोस्तों ये मैंने लाइव प्रूफ आपको दिखाया था यहाँ पर डिपॉजिट करके। अब आप INR से यहाँ पर कोई भी कॉइन यहाँ पर परचेज कर सकते होगे, ठीक है। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। कृपया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबा दें ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। और एक, एक बात, अगर आपने wazirx ऐप पर अपना अकाउंट ओपन नहीं किया है wazirx exchange पर, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से यहाँ पर wazirx ऐप में अपना अकाउंट बिल्कुल फ्री में बना सकते हैं। यहाँ पर आपको क्रिप्टो करेंसी बाई करने में, सेल करने में यहाँ पर बहुत ही आसानी से आप क्रिप्टो करेंसी बाई कर सकते हो, सेल परचेज कर सकते हो, अपनी मनी को इंस्टेंट यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हो और इंस्टेंट अपने बैंक अकाउंट में विड्रा ले सकते हो। तो ये नंबर वन इंडिया का क्रिप्टो करेंसी exchange है। यहाँ पर आपको बहुत ही आसानी से यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी की जो भी कॉइन होते हैं यहाँ पर आप बाय सेल कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। I hope दोस्तों आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।